जय बिहार दोस्तों, एग्जामपुर परिवार में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं भारत के पहले बहुजन राष्ट्रपति के बारे में, और इनका नाम क्या है तो आप लोग को याद रखना है केआर नारायणन आप लोग को देखने को मिलेंगे, और जो कि जाने माने भारतीय राजनीति से जुड़े हुए और राजनयिक के रूप में इन्होंने कार्यभार संभाला था। आपको बताते चले कि इनका पूरा नाम अगर पूछा जाए तो क्या है, कोचरिल रमन नारायणन के रूप में जाने जाते हैं। और हाल ही में चर्चा का विषय इसलिए रहा क्योंकि इनकी जयंती जो है 27 अक्टूबर को मनाया गया। इनकी जयंती जो है हाल ही में 27 अक्टूबर को, क्योंकि 27 अक्टूबर 1920 का वो समय था जब इनका जन्म केरल में हुआ था, ये आप लोग को पता होना चाहिए। उन्नीस सौ बानवे में वो भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाते हैं और बाद में अगर बात करें उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2002 तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने कार्यभार संभाला था। तो उपराष्ट्रपति भी पहले रहे, उसके बाद आप लोग को याद रखना है राष्ट्रपति के तौर पे। और ये उस समय चर्चा में रहते जब इन्होंने एक विदेशी महिला से शादी किए थे, और ये विदेशी महिला का नाम था माँ टिन टिंट। ये क्या हुआ कि जब ये देखो यहाँ पे राजनयिक, राजनयिक यानी कि ये विदेश सेवा में थे, तो भारतीय विदेश सेवा के दौरान ये रंगून में गए थे। रंगून यानी कि जो म्यांमार वाला इलाका जो है ना, रंगून यानी कि क्या हो जाएगा, म्यांमार वाला जो इलाका था बाबू, तो म्यांमार में इनकी मुलाकात जो था ये किनसे होता है, तो वहां पर एक विदेशी महिला है माँ टिन टिन से होता है, इनका नाम ही है भाई ऐसा। तो माँ टिन टिन से मुलाकात होता है और उन्हीं से बाद में जो है दिल्ली में, यानी कि दिल्ली में शादी भी हो जाता है। जब मुलाकात होता है रंगून में, फिर वहां से यहाँ पे सपोर्ट के रूप में जवाहरलाल नेहरू ने भी इनका सपोर्ट किए थे जब ये वैवाहिक जीवन में, और माँ टिन टिन का नाम बाद में जो है उषा में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये केआर नारायणन वैसे राष्ट्रपति जिन्होंने विदेशी महिला से शादी किया था, जो कि बहुत कम ही लोग जानते होंगे। और केआर नारायणन ने त्रावणकोर जो है यूनिवर्सिटी से 1943 में अंग्रेजी ऑनर्स से पोस्ट ग्रेजुएशन किया। उसके बाद उन्होंने द हिंदू, जो आज के समय में जाना माना अखबार के तौर पर जाने जाते हैं, तो द हिंदू में उन्नीस सौ जो है तैतालीस से चौवालीस के समय में इन्होंने काम किया था। इसके बाद इन्होंने जो है टाइम्स ऑफ इंडिया में 1945 का वो समय रहा था जब इन्होंने अखबारों में पत्रकार के तौर पे काम किया था। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में जो पढ़ाई लिखाई के लिए, अध्ययन के लिए इनको टाटा छात्रवृत्ति से भी इनको सम्मानित किया गया था। और केआर नारायणन का निधन की अगर बात करें तो निधन दिल्ली में हो गया था। कब हुआ था? 9 नवंबर 2005 को। 9 नवंबर 2005 को इनका क्या हो गया था निधन, आप लोग को याद रखना है। और इनके बारे में और भी चीज जान लो, जैसे उन्नीस सौ उनचास से लेकर उन्नीस सौ तिरासी तक इन्होंने राजनयिक के रूप में कई देशों में कार्य किया, जैसे रंगून। और रंगून में ही जब ये काम कर रहे थे उसमें भारतीय जो है विदेश सेवा में थे, उसी समय एक विदेशी महिला से इनकी मुलाकात होती है जो कि बाद में शादी का रूप भी ले लेता है। तो रंगून हो, टोक्यो हो, लंदन हो, कैनबरा और हनोई समेत कई प्रमुख दूतावास में इन्होंने अपना कार्यभार संभाला था और अच्छा खासा लंबा जो बोला जाता है ना, ये समय भी दिए थे। और लगातार तीन कार्यकाल, जैसे उन्नीस सौ चौरासी और 1989 हो जाएगा और 1991 जो है उसके लिए जो है ओटापलम निर्वाचन क्षेत्र में संसद सदस्य रहते हैं। यानी कि पहले भारतीय विदेश सेवा में, उसके बाद जो है राजनीतिक और रुख करते हैं। उन्नीस सौ चौरासी का वो समय रहता है जब ये राजनीति की ओर जो है कहीं ना कहीं रुख करते हैं और इन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के मंत्रिमंडल में जो है विभिन्न मंत्री पद को भी संभाला था। तो ये जाना माना नाम है भाई केआर नारायणन, जो कि महान जो है आप लोग को राजनीति से जुड़े हुए व्यक्तित्व के रूप में नजर आएंगे, साथ में राजनीति के तौर पर इनके द्वारा जो है बहुत सारी ऐसे उपलब्धियां हैं जो आप लोग को याद करना है। तो ये आप लोग को स्क्रीनशॉट ले लेना है, इसको याद कर लीजिएगा बढ़िया से। एक सवाल है कि देश के पहले दलित या बहुजन राष्ट्रपति केआर नारायणन की जयंती हाल ही में कब मनाया गया है? इसका आंसर मैं उम्मीद करूंगा सभी लोग देंगे। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिएगा। और जितने भी प्यारे साथी बिहार दरोगा बैच से जुड़ना चाहते हैं जरूर जुड़िए, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में, कोई भी कूपन कोड का इस्तेमाल नहीं करना है। वहीं बिहार एसएससी सफलता बैच आप लोग मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपये में जुड़ सकते हैं। करना क्या है तो एग्जामपुर ऑफिशियल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद जो है आप लोग को जो है मोबाइल नंबर और ईमेल के माध्यम से आप लोग रजिस्टर कर सकते हैं। तो ये अभी तक का महत्वपूर्ण अपडेट था। मैं उम्मीद करूंगा ये सेशन आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को शेयर करिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग देखते रहिए एग्जामपुर। जय बिहार।